नमस्कार दोस्तों, मज़ेदार टॉपिक होने वाला है, आप गारंटी ले लीजिए। ये थोड़ा सा एक ट्रोलर टाइप चीज़ें लोग लिखते हैं, शादी की बात करें, ये स्पेसिफिकली एड्रेस्ड है लड़कों के लिए जिनकी शादी नहीं हुई, बाकी लोग जिनकी होगी वो आनंद उठाएं, ठीक है, और शेयर करें because कोई ना कोई आपके फ्रेंड सर्कल में, जान पहचान में, फैमिली में ये सब बातें कर रहा होगा, ठीक है। सेक्शन 498 का आपको डर है कि भाई शादी में तो सारी लड़कियां ऐसी हैं, झूठे केस करती हैं और बीच में आप गारंटी ले लीजिए, कर लीजिए। भाई कोई गारंटी नहीं लेने वाला। इस गारंटी की मैं एक फैलेसी बताने वाला हूँ और एक मूर्खता बताने वाला हूँ जो सीख करते हैं। जीवन में एक गारंटी है, सब ये जीवन छोड़ के चले जाएंगे, कब जाएंगे वो शायद नहीं पता, पर चले जाएंगे। इसके अलावा अगर आप गारंटी सीख करते हो तो मूर्खता है। दूसरी चीज़, आप खुद पाँच साल बाद कैसे होंगे आप खुद गारंटी नहीं ले सकते। आप अपने बेटे बेटी की गारंटी नहीं ले सकते, आप अपने खुद के चाल चलन की गारंटी नहीं ले सकते। आप गारंटी किसी और की चाहते हैं। Marriage is leap of faith, leap of trust. गाड़ी ठुकती हैं, एक्सीडेंट होते हैं, गाड़ियां नहीं आती हैं, लोग स्विमिंग करते हैं, कोई स्विमिंग करने में डूब भी जाता है, जहाज उड़ते हैं, कुछ हो भी जाता है, सारी चीज़ें होती हैं जीवन में, सब कुछ होता है। गारंटी कौन किसकी ले सकता है? आप अपनी ड्राइविंग स्किल्स की गारंटी ले सकते हैं कि आपकी गाड़ी कभी नहीं भिड़ेगी। आप गारंटी ले सकते हैं जीवन में कि जो स्टॉक मार्केट में आपने पैसा डाला है ये आपको चौदह परसेंट बारह परसेंट रिटर्न देगा ही, क्योंकि इसने दिया है। वो लिखते हैं ना डिस्क्लेमर में, past performance is not guarantee of future performance, read the offer document before investing. तो वही जीवन की सच्चाई है, आपकी पास्ट परफॉर्मेंस भी कोई लेना देना नहीं है। तो जो भी सीख करना चाह रहे हैं गारंटी हर चीज़ में, वो नहीं मिलेगी। हाँ, वो ये है कि पैंतीस चालीस साल की उम्र में हो जाओगे, मैच्योर हो जाओगे, परिपक्व हो जाओगे, तब फिर कोई महिला या पुरुष या जो लेट शादी करते हैं उनको कोई मिल जाएगी और फिर आपको उतनी गारंटी सीख नहीं करोगे, because आपको लाइफ में ये एहसास हो जाएगा कि यार गारंटी कोई नहीं देने वाला, और फिर आप फिर आराम से रह लोगे। तो भाई तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस साल की उम्र में जब शादी की एज है, काहे को गारंटी चाहिए आपको? कहाँ जाओगे गारंटी लेके? कौन गारंटी देगा? गारंटी देने वाला कौन है? लड़की का बाप, लड़के का बाप, लड़की की माँ, लड़के की माँ। लड़के की माँ गारंटी दे देगी कि ये बहू आ रही है, मैं इसको प्रताड़ित करूँगी नहीं, मैं इसको कोई डायलॉग मारूंगी नहीं, कुछ ऐसे बोलूँगी नहीं, हाँ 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 आजकल की तो लड़कियाँ ना ये ऐसे करके कोई डायलॉग नहीं मारूंगी। कितने बजे सो के उठे हो तुम, कितने क्या कपड़े पहन रहे हो, कौन आ रहा है जा रहा है, हमारे टाइम में ऐसे होता था। आप अपने गारंटी ले सकते हो। जो लड़के गारंटी सीख कर रहे हैं लड़की वालों से, तुम अपने माँ अच्छा माँ बाप से की गारंटी ले सकते हो। कई लोग ना लड़के सोचते हैं मैं ना लड़कियों की टीम, मैं लड़कों की टीम में हूँ भाई।
अगर आज खुल के पूछना ही है तो फेमिनिस्ट कहाँ से हूँ? मैं हरियाणा का हूँ, मेरी कम्युनिटी कौन सी है? Is my community और my state known for feminism? तो मेरे में कौन से इंजेक्शन ऐसे आ गए हैं कि मैं बड़ा फेमिनिस्ट हूँ? मैं तो फेमिनिस्ट नहीं हूँ, मैं रियलिस्ट हूँ। मैं लड़कों को बता रहा हूँ, बावड़ी बुच्चों, अपना राइटिंग ऑन द वॉल देख लो, थोड़ा सुधर लो। मैं लड़कियों को सरेंडर करने को नहीं बोल रहा हूँ कि लड़कियों को सरेंडर कर दो, मैं लड़कियों को सर पे चढ़ाने को भी नहीं बोल रहा हूँ, पर मैं बोल रहा हूँ कि भैया मार्केट डायनामिक्स हैं, उनको अंडरस्टैंड कर लो, बेवकूफ़ मत बनो। पता होना चाहिए कि लीवरेज किधर है। इतनी चौधराहट मत रखो जब अपने पे कुछ वो नहीं है। बहुत प्यारी अच्छी लड़कियां हैं, संस्कारी अच्छी लड़कियां हैं और मेजॉरिटी में वो हैं अभी भी। लेकिन आपको मैं एक चीज़ समझाना चाहता हूं भाइयों बहनों, आज जो आप गारंटी सीख करते हो गारंटी खुद दे दो तो आपको गारंटी मिल जाएगी। जो आप हो वो आपको मिलेगा, आपको जो चाहिए वो नहीं मिलेगा। समझ लो, लड़के को भी बता रहा हूँ, लड़की को भी। हर लड़के को पता नहीं कौन सी लड़की चाहिए और लड़की को पता नहीं क्या लड़का चाहिए। भाई जो तुम एक्चुअल में हो ना, तुम्हें वही मिलेगा। अगर तुम्हें बेटर चाहिए ना जो मिल रहा है, तो अपने आप को इम्प्रूव करो। वो अपने आप को देखने में इम्प्रूव करना है, बोलने में करना है, सोच के लेवल पे करना है, पैसे के लेवल पे करना है, संस्कार के लेवल पे करना है। बहुत तरीके होते हैं अपने आप को इम्प्रूव करने के। एक इंसान के 10 से 15 फैसेट्स होते हैं लाइफ के, मतलब हर चीज़ को इम्प्रूव किया जा सकता है। इन चीज़ों पे मैं चर्चा करता हूँ, डिटेल में चर्चा करता हूँ। अगर मेरा सब्सक्राइबर इन्फो वेबिनार ग्रुप आपने ज्वाइन नहीं किया है, जब मैं इन्फो वेबिनार्स की वर्कशॉप्स की इन्फॉर्मेशन आती है, तो आप कृपया करके वो व्हाट्सएप ग्रुप कमेंट सेक्शन में आपको मिलेगा, टॉप पे ज्वाइन कर लो। प्लैटिनम मेंबरशिप लेनी, प्लैटिनम मेंबरशिप ले लो, चाहे जौन सा ज़्यादा समझ में आए वो आप ले लो। उस पर आला कार्ट पे करके ले सकते हो। प्लैटिनम में ब्लैंकेट है, सब कुछ ही कंटेंट मेंबरशिप में फ्री है या कॉम्प्लीमेंट्री है या पार्ट ऑफ द पैकेज है, ठीक है। तो कभी भी गारंटी सीख मत करो इस दुनिया में, प्रोबेबिलिटी पे जाओ। अगर आप जहाँ जिस लेवल पे हो उस लेवल से बहुत ऊपर या बहुत नीचे शादी नहीं कर रहे तो आपका ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट लेवल नहीं होगा। प्रॉब्लम आती है कि जब खुद का लेवल यहाँ है तो पता नहीं कौन सा लेवल डिज़ायर करने के चक्कर में फंस गए, या बहुत आपने नीचे ऊपर, आपने बहुत नीचे भी कर ली तो भी डिससेटिस्फैक्शन होगा। कभी ये मत सोचना एज ए लड़का कि आप यहाँ पे और कोई लड़की आपने इस तबके से उठा ली कि यार ये तो हमारे हिसाब से ही चलेगी, तो ऐसा नहीं होने वाला कि आपने सोच लेना नहीं ये वाली ये कहाँ से मुंह खोलेगी।
ये नहीं होने वाला। Always never set up yourself for disappointment. जो भी लड़की वाले भी, लड़की वाले भी ये कई बार सोचते हैं ना, ऐसा नीचे से ले आएंगे, दामाद है, घर जमाई रहेगा, हमारे काबू में रहेगा। नहीं होता, इतना ईजी नहीं है। जो भी आपका स्टेटस है, ये स्टेटस के आसपास या थोड़ा सा 19-20 के बीच में ही शादी करो। चाहते तो मुझे पता है सबकी बहुत है, पर चाहतों से आपकी लाइफ चलने नहीं वाली, चलने वाली है जो आप खुद हैं। तो अपने आप पर मेहनत करें, खूब मेहनत करें, अपने आप को निखारें। आगे वीडियो शादी किस टाइम पे करनी चाहिए उसके ऊपर भी मैं बनाना चाहूँगा एक right time. North India South India में भी वेरिएशन है, ठीक है, पर एक right time to get married है। लोग उसको डिले करके अपनी सारी ज़िंदगी सुहा कर रहे हैं। जल्दी करके लोगों को लगता है कि मेरी लाइफ में कुछ गड़बड़ होगी। वो डिटेल्ड में मैं वीडियो बनाऊंगा कि एक आइडियल टाइम है, उसमें करने के फ़ायदे क्या-क्या हैं और नहीं करने के नुकसान क्या-क्या हैं। लोग पहुंच चुके हैं 32, 33, 34, 35 तक एंड उसको न्यू नॉर्मल बना रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि जो आपको 26 में मिल रही थी या मिल रहा था तो 33 में उससे अच्छा मिल रहा है, नहीं मिलेगा। ईस्ट फेसिंग, पार्क फेसिंग, धूप फेसिंग वाले प्लॉटों की पहले ही बुकिंग हो जाती है, वो बाद के लिए नहीं छूटते कि जब आप आए तो हाँ जी ये आपके लिए रखा हुआ है जी बढ़िया वाला, वो ले गया कोई बढ़िया वाला इन्वेस्टर, पहले ही उठा ले गया। Corner plot, park facing, east facing बढ़िया जहाँ था वो पहले ही जा चुका है। लड़कों के लिए भी एप्लीकेबल है ये बात और लड़कियों के लिए भी एप्लीकेबल है। उसके बाद वो कहते हैं ना गरम गरम पूरियाँ आती हैं, फुली फुली सब्जी, वो पहले ही उठ जाती हैं। फिर बची खुची जो खाने के लिए जाता है फिर वो कहता है यार ये क्या हुआ मेरे साथ, ये क्या हुआ। तो उस पर अगर आप वीडियो चाहते हैं तो उस पर भी डिटेल में मिल जाएगा। इसको शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। Thank you very much.